अगर आपको डिलीट करना हो मैनूल तरीके से शॉटकट की का यूज करके तो आपको गूगल सीट में मैंने बताया ही है कि कैसे हम डिलीट करते हैं तो आपको डिलीट करना है किसी कॉलम्स को जैसे मा लिजिए कि ये बी को डिलीट करना है और सी को तो दोनों को अराम से सलेक इसमें दो ही कॉल्म है V और C तो पास इस पर डिलीट पर क्लिक कीजिए अब को इससे पहले मैं दिखा देता हूँ कि इसमें क्या-क्या लिखा हुआ ये दिखिए यहां पर 73 और यहां पर नाइन लिखा हुआ है यह थीक है तो अभी मैं क्या करता हूँ इसको दोनों को एक अलग color provide कर देता हूं ताकि ठीक रहेगा ये ये ब्लू color देता हूं तो यहां पर देख सकते हैं 73 और 9 ये लिखा हुआ है और इन्हीं दोनों को मैं delete करने वाला हूँ ठीक है तो अभी एक यह हो गया और दूसरा यह हो गया यह इन्हीं और दोनों को delete करना है, ठीक है? दोनों को select कर लीजें, और यहाँ पर рाइक र Bytry किजीए, और यहाँ से delete B2C, तो जैसे B2C को delete करेंगे, तो B2C delete हो जाएगा, ठीक है? दोनों में, क्या-कया था, मैं एक बर, फिर Ctrl Z करके आपको दिखाता हूं, देखिए 73 और 9 और फिर जब delete कर दिया तो क्या हुआ इस में से 73 और 9 का app हो गया देख रहे हैं तो यह है इस तरीके से आप delete कर सकते हैं बहुत ही easily ठीक है manual तरीका भी हो सकता है delete करने का तो आप ऐसे ही delete कर सकते हैं ठीक है insert करोना हुआ तो वह भी बहुत असान है तो यहां पर दोनों को select कीजिए यहां पर right click कीजिए और यहां में लिखा हुआ insert two columns left right में चाहिए left में चाहिए किदर चाहिए ठीक है वो देख लिए और फिर जो है आप insert विकराफाएंगे तो यहां से left में चाहिए तो यहां पर insert हो जाएगा देखिए यह बॉर्डर लगा हुआ जो आया हुआ है यही column insert हुआ है देखिए देख रहे हैं यह पूरा ही इतना जादा insert हो गया एक ही बार में तो यह समझते अब खतम हो जाएगी इसके लिए मैंने पहले भी वीडियोज बनाए है I hope की बात समझ में आ गई होगी एक वीडियो अच्छी लगे तो share करें Thank you for watching